यदि आप बाजार जाते समय सब्जी का थैला घर में भूल जाते हैं तो अब प्रतिबंधित प्लास्टिक का प्रयोग ना करें। nagpur नगर निगम के सहयोग से एनजीओ नई सुविधा द्वारा शहर के बाजारों में स्वचालित कपड़े की थैलियां लगाई जा रही है। संस्था की ओर से पहली मशीन नगर पालिका के सीताबर्डी स्थित सुपर मार्केट में लगाई गई है और नगर आयुक्त व प्रशासक राधाकृष्णन बी ने इस मशीन की कार्यप्रणाली का निरीक्षण किया। इस समय अपर आयुक्त राम जोशी, उपायुक्त रविंद्र भेलावे, उपायुक्त विजय हुमाने, उपायुक्त व ठोस कचरा प्रबंधन विभाग के निदेशक डॉक्टर गजेंद्र महल्ले, बाजार अधीक्षक प्रमोद वानखेड़े आदि मौजूद रहे। नगर आयुक्त ने अपील की है कि बर्डी बाजार आने वाले नागरिक कपड़े के थैले का प्रयोग करें और यदि उनके पास थैला नहीं है तो इस सुविधा का लाभ उठाएं। प्लास्टिक उन्मूलन के तहत नगर पालिका ने बर्डी सुपरमार्केट में कपड़े के थैले प्राप्त करने के लिए पहली मशीन लगाई है। इस अवसर पर नई सुविधा संस्था के अतुल पनात ने मशीन के बारे में जानकारी दी। नगर निगम सुपरमार्केट सीताबर्डी में लगी मशीन की क्षमता 100 बैग की है। मशीन में दस रुपए का सिक्का या नोट डालने के बाद मशीन से कपड़े का थैला निकलता है। इस बैग की क्षमता करीब 10 किलो की है। खास बात यह है कि मशीन में अपडेटेड सेंसर सिस्टम लगाया गया है और इसके जरिए दस रुपए के रूप में पाँच रुपए के दो सिक्के डालने पर बैग बाहर निकल आता है। INBCN news के लिए राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।